अब देखिए जो किसान कह रहे हैं वो ये कि दो साल से अब क्या कर रहे थे, दो साल हमने वक्त दिया ना, किसानों ने सरकार को वक्त दिया, लेकिन आपने वो सही कदम नहीं उठाए कि सरकार ने जो उन्हें वक्त रहते उठाने चाहिए थे। अवनीश अवस्थी जी।
आ, सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी बनाई थी और उसमें जो कमेटी के सदस्य बनाए गए थे वो धीरे धीरे बाहर होते गए, एक डेडलॉक आया।
मिशु
और मैं अभी भी कहता हूं कि बात अल्टीमेटली हम सब लोग इस बात पर सहमत हैं कि बातचीत से निकलेगा रास्ता, बातचीत भीड़ से नहीं हो सकती, बातचीत प्रतिनिधिमंडल से हो सकती है।
मोबाइल तो ना एक बारी मैनू दिखाई, नाम नहीं मैनू पता।
ये जरूरी नहीं है कि एक बार में सारी बातें मान ली जाए, हो सकता है कि कुछ बातें मानी जाए, कुछ बातों के लिए कमेटी बन जाए, कुछ बातों के लिए अगली, अगले चुनावों के बाद की स्थिति हो जाए। लेकिन इसमें जिस तरीके से विपक्षी दल जिस तरीके से इसको इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, वो वो किसी भी तरीके से उसको सही नहीं कहा जा सकता। मैं ये तमाम लोग बैठे हैं बात कर लें, मैं बता दीजिए कि एमएसपी पंजाब सरकार कितना खरीदती है, कितनी फसलें खरीदती है, हरियाणा सरकार कितनी फसलें खरीदती है एमएसपी पर, केंद्र सरकार कितनी खरीदती है, बताएं आज ये।
हम्म, पस्सी साहब बैठे हैं यहाँ पर, आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता, उनसे ही जान लेते हैं।
हाँ हाँ हाँ
आप, आप पासी साहब, मैं आ रही हूँ, मैं आपके पास आ रही हूँ फिर सर उसके बाद।
हाँ बोल।
विक्रमजीत जी, ये जो सवाल है कि भाई विपक्ष क्यों सियासत कर रहा है इस पर, क्या किसानों को बरगलाने, किसानों को भड़काने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, ये बीजेपी या बीजेपी के समर्थक जितने भी है ना जी, देश को लगातार गुमराह करने का कार्य करते हैं। हमने अगर सियासत करनी होती तो क्या हम दोनों पार्टियों को बुलाते? हमारे भगवंत मान जी ने, मुख्यमंत्री पंजाब ने केंद्र से टीम बुलाई, किसान नेताओं को बुलाया, बहुत ही सौहार्दपूर्ण माहौल दोनों पक्षों को दिया, बीच में बैठे, अगले दिन हमारे मंत्री धालीवाल जी बैठे, पूरी कोशिश करी कि ये आंदोलन ना हो, केंद्र उनकी जायज मांगों को माने, क्योंकि कोई भी डिमांड जो किसानों की है वो नाजायज नहीं है। लेकिन हमने तो इनको पूरा माहौल दिया, और अब ये क्या कह रहे हैं, जब इनो इनकी हरियाणा सरकार ने उकसाने का कार्य किया, मैं कह सकता हूं इसको कि इनह्यूमन काम किए हरियाणा की सरकार ने। अब इनके पास और क्या रह जाता है, विपक्ष राजनीति कर रहा है जी। विपक्ष ने तो आप दोनों पक्षों को बिठाया, हमारे तो मुख्यमंत्री बीच में बैठे, हमने तो कहा कि बातचीत से निपटारा कर लो। अब भी हम तो यही कह रहे हैं कि ये क्या कर रहे हो आप, इतना तो कोई दुश्मन देश पे चढ़ के नहीं आता एकदम से जितना हरियाणा चढ़ के आ गया। आओ मेरे साथ, मैं राजपुरा और shambhuborder दोनों से, राजपुरा और shambhuborder से महज पंद्रह किलोमीटर की दूरी पे मेरा घर है।
आ रही हूँ अवस्थी जी,
प्राची जी सुन लीजिए, आइए मेरे साथ, दिखाता हूं राजपुरा हॉस्पिटल की हालत, दिखाता हूं पटियाला हॉस्पिटल की हालत, दिखाता हूं मेरे शहर के हॉस्पिटल की हालत, क्या हालत की है किसानों की।
हाँ मैं सुन रही हूँ। तो विक्रमजीत जी, यही तो आपसे सवाल पूछा जा रहा है ना कि पंजाब में आपकी सरकार थी, जब आप बातचीत के लिए राजी थे, जब आप ऐसा माहौल क्रिएट करवा पा रहे थे कि दोनों पक्ष बैठकर बातचीत कर जाएं, तो आपने किसानों को जाने क्यों दिया जब पता है वहां borderseal है, संघर्ष हो सकता है और किसान भाइयों को ही चोट पहुंच सकती है, तो रोकने का काम तो आप कर सकते थे ना, कोई तो जिम्मेदारी आपकी सरकार की भी बनती थी।
मतलब आप ये चाहते हो, नहीं प्राची जी, आप ये चाहते हो कि जो हरियाणा कर रहा है हम किसानों के साथ करते? किसान तो लगातार कह रहे थे कि हम तो शांत में ही, सुन लीजिए प्राची जी, सुन लीजिए, अरे जवाब तो सुन लीजिए,
नहीं, हरियाणा तो गलत कर रहा है भाई, हरियाणा तो इनह्यूमन कर रहा है। एक नहीं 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 सर रुकिए ना, अंतर है ना, मैं सुन रही हूँ, एक मिनट। आपके कहने पर हरियाणा तो इनह्यूमन कर रहा है, जो भी कर रहा है वो तो किसानों पर चढ़ाई करने की कोशिश कर रहा है, वो तो गलत तरीके से किसानों को रोक रहा है आपके मुताबिक।
एक मिनट जवाब दीजिए।
आप तो प्यार से रोक सकते थे, आप कहते कि आप बैठिए यहाँ पर, हम दिल्ली में धरना देंगे आपके, आपकी मांगों को लेकर।
मतलब हम किसानों की मांगों को लेकर पंजाब की आप चाहते हो कि सरकार आके दिल्ली में धरना दे दी और
प्राची जी,
सर आम आदमी पार्टी का कैडर, आम
किसान जो है, एक मिनट सुन लीजिए,
प्राची,
आदमी, आम आदमी का कैडर के, कैडर के दिल्ली में नहीं है।
सुन लीजिए, अरे सुन तो लीजिए, अजय सुन तो लीजिए, जवाब तो सुन लीजिए प्राची जी।
प्राची।
हाँ आ रही मैं अवस्थी जी, आ रही हूँ।
अब अब मेरी, मेरी एक बात का जवाब दीजिए कि किसानों ने पहले दिन से वो कह रहे हैं कि हमने शांतमयी आंदोलन करना है, क्या अब इस देश में आंदोलन करना या एजिटेशन करना भी गुनाह हो गया?
हाँ हम्म
उन्होंने हरियाणा से निकल के जाना था। कल हरियाणा हाईकोर्ट ने क्या, पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट ने क्या कहा?
ठीक।
उन्होंने।